नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की एक और नई video पे। दोस्तों, अगर आप किसी भी बाइक या फिर किसी भी तरीके का वाहन लेना चाहते हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि वाहन लेते समय हमें किन किन document की ज़रूरत पड़ती है जब भी हम किसी वाहन को फाइनेंस करवाते हैं तो। तो इसकी video में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताते हैं कि आपको किन किन document की ज़रूरत पड़ती है वाहन लेते समय। दोस्तों, यदि आप किसी भी वाहन को लेना चाहते हैं और आपके पास पर्याप्त धनराशि नहीं है तो आप कुछ धनराशि डाउन पेमेंट दे करके अपने किसी भी मनचाहे वाहन को ले सकते हैं, किसी भी वाहन का फाइनेंस करवाने के बाद में। फाइनेंस करवाते समय हमें जो document की ज़रूरत पड़ती है तो उस document के बारे में आज आपको पूरा जानकारी इस video में हम देते हैं। दोस्तों, भारत में आजकल ऐसी बहुत सारी कंपनियां और ऐसी बैंक्स हैं जो आपको 80% तक का फाइनेंस करती हैं, आपको सिर्फ 20% ही देना होता है। दोस्तों, बाकी का बचा हुआ जो पैसा आपका होता है बस 20% के बाद में, तो आपको ईएमआई और किस्तों के रूप में आपको जमा करना होता है। यदि आप भी कोई वाहन लेना चाहते हैं और आपके पास पर्याप्त धनराशि नहीं है तो आप कैसे वाहन लेने के लिए आपको किन किन दस्तावेजों की जरूरत पड़ती है फाइनेंस करवाने के लिए, तो उनके बारे में आज आपको पूरा जानकारी इस video में हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही नॉलेजेबल video देखने के लिए। यदि आप कोई छोटा वाहन लेना चाहते हैं जैसे बाइक, ऑटो वगैरह, तो इसके लिए आपको किसी भी प्रॉपर्टी के document की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन वहीं अगर आप ट्रैक्टर, बस या फिर किसी भी प्रकार का बड़ा वाहन लेते हैं तो आपको सिक्योरिटी के तौर पर अपने प्रॉपर्टी के document भी देने पड़ते हैं आपको फाइनेंस कंपनी को, तो इससे आपको गाड़ी को जल्दी फाइनेंस हो जाता है और आपको गाड़ी मिल जाती है। भारत में कई सारी कंपनियां और बैंक्स हैं जो आपको व्हीकल लोन्स प्रोवाइड करवाती हैं, जिनमें से कुछ कंपनियां इस प्रकार हैं, जैसे का नाम मैं आपको बता देता हूं, जैसे एक्सिस व्हीकल लोन और S B I vehicle loans और Canara bank, H D F C bank, I C I, Mahindra और यूनियन। ये कुछ बैंक्स हैं जो आपको यहाँ पर आई सी आई वगैरह जो आपकी पॉपुलर बैंक्स हैं वो आपको यहाँ पर व्हीकल लोन्स प्रोवाइड करवाती हैं। तो आप इनमें से जाके किसी भी वाहन का लोन करवा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। आपको कुछ document की ज़रूरत पड़ती है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि वाहन लेते समय या फाइनेंस करवाने के समय आपको किन किन document की ज़रूरत पड़ती है। तो पहले तो आपकी जो एज है, आपकी उम्र है, वो 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, क्योंकि 18 वर्ष से नीचे के व्यक्ति को किसी भी प्रकार का वाहन या फिर किसी प्रकार का लोन आपको नहीं मिलेगा, ना ही फाइनेंस किया जाएगा आपका। इसके लिए आपको आपकी जो एज है वो आपको 18 प्लस यानी 18 के ऊपर होनी चाहिए, 18 वर्ष से ऊपर होना चाहिए। एक वाहन को लेते समय आपके पास document आपके पास होने चाहिए, जिसमें सबसे पहले आता है प्रमाण पत्र, आपका जो पहचान प्रमाण पत्र होता है उनके लिए आपको आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या फिर वोटर आईडी कार्ड या फिर पासपोर्ट आपके पास जो भी है आप उनको ले लीजिए। सबसे पहले मुख्य चीज़ जो इसमें से है वो होता है आपका आधार कार्ड। तो क्योंकि अभी जो होता है आपको इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से जो आपको प्रमाण पत्र दिया जाता है, पहचान प्रमाण पत्र के तौर पे आधार कार्ड, तो वो आपके पास होना ज़रूरी है। और इसके बाद में आता है आपके पास एक पैन कार्ड होना ज़रूरी है किसी भी वाहन को लेने के लिए। तो पैन कार्ड आपको आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपने आपको अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई करने के बाद में आपको एप्लीकेशन नंबर जो होता है वो आप दे सकते हैं किसी भी बाइक को या फिर किसी भी वाहन को लेने के समय। और इसके बाद अगर आपके पास चेकबुक है तो आप चेकबुक लेके जाइए। अगर आपके पास चेकबुक नहीं है तो आप अपने किसी भी आपके बैंक का जो पासबुक होता है उसको आप लेके जा सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर बोला जाता है कि आपको थ्री मंथ्स का स्टेटमेंट आपके पास होना चाहिए और आपको अगर आपके पास स्टेटमेंट नहीं है तो आप पासबुक को प्रिंट आउट करवा लीजिए पूरा, आपको पूरा जब भी थ्री मंथ का जो आपने लेन देन किए हुए हैं उनमें आपको होना चाहिए, ये document आपके पास होना चाहिए। और इसके बाद में आपको चाहिए यहाँ पर आपको चाहिए पाँच पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपकी जो व्हीकल ऑनर है उसके लिए, क्योंकि दो तो फाइनेंस कंपनी के पास रख जाती हैं और उनके बाद में तीन फ़ोटो जो होती हैं वो एक व्हीकल कंपनी रख लेती है अपने पास, उनको document में लगानी होती हैं। अगर आप एक व्यवसायी हैं तो आपको आईटीआर फाइल की कॉपी होनी चाहिए, इनकम टैक्स रिटर्न की। अगर आप कोई एम्प्लॉय हैं किसी भी कंपनी में या फिर गवर्नमेंट जॉब में तो आपको आपका सैलरी जो होता है उसका स्टेटमेंट आपको दिखाना पड़ेगा कंपनी को, जो भी व्हीकल कंपनी है उनको। अगर आप कोई स्टूडेंट हैं तो आपको थ्री मंथ का स्टेटमेंट दिखाकर ही आपको पासबुक पर प्रिंट करवा लीजिए और आपका आपको व्हीकल कंपनी में जमा कर दीजिए। अब मैं आपको बताता हूँ अगर आपके पास इनमें से कुछ document नहीं भी होते हैं तो आप कैसे एक वाहन को लें। सबसे पहले आप अपने पैन प्रमाण पत्र के तौर पे एक आधार कार्ड का जेरोक्स ले लें, ओरिजिनल आधार कार्ड अपने साथ में ले लें। उसके बाद में आप अपना पैन कार्ड को ले लें अपने साथ में, और उसके बाद आपके पास अगर चेकबुक है तो ठीक है, नहीं है तो आप अपने बैंक का जो पासबुक होता है उसको ले लीजिए अपने साथ में। और उसके बाद आपके पास पाँच फ़ोटो तो होनी चाहिए पासपोर्ट साइज़ की, जो कि आपको एक व्हीकल लेने के समय लगती ही लगती है, ज़रूरत पड़ती है। और अगर आपको स्टूडेंट है तो आपको इनमें से अगर चेकबुक नहीं भी है तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होती है। और ये कुछ document होते हैं जो आपको मुख्य ज़रूरत जो एक वाहन लेने के समय। I hope दोस्तों video आपको पसंद आया होगा। video पसंद आ रहा हो तो video को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ में। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही नॉलेजेबल video देखने के लिए। मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।